राधे राधे दोस्तों, कैसी हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है कमी। बहुत थोड़ा हाथ रोककर खर्च किया करो, महंगाई बहुत बढ़ गई है और हमें कभी भी किसी की बराबरी नहीं करनी चाहिए। रूबी को कुछ समझ नहीं आया, उसकी सास उससे ऐसा क्यों कह रही है। रूबी अपने पति के साथ शहर में रहती थी। उनका एक बेटा भी था मोनू, करीब चार साल का था, जिसने अभी अभी स्कूल जाना शुरू किया था। आधुनिक शहरों की चकाचौंध कहे या पेट पालने का सवाल, अधिकांश नौजवान अपनी रोजी रोटी की तलाश में बड़े शहरों की ओर निकल पड़ते हैं। वैसा ही रूबी के पति रमेश के साथ हुआ। करीब दस साल पहले वो गांव को छोड़कर शहर में बस गया था और वहीं कमाने खाने लग गया। जब रमेश का शादी विवाह हुआ तब रूबी शहर आ गई। बीच बीच में वो गांव जाकर अपने मम्मी पापा से मिल आते। रमेश की एक ही बहन थी दिव्यांका, वो भी उसी शहर में ब्याही थी, लेकिन दोनों के घर दूर दूर थे। लेकिन तीज त्योहार के अलावा बीच बीच में आना जाना मिलना जुलना लगा ही रहता। रूबी को वैसे तो उनके आने से कोई परेशानी नहीं थी, पर उसकी ननद हर चीज में मीन मेख निकालती रहती। वो थोड़ा ऊंचे घर में ब्याही थी, पर कभी कभी अपनी बातों से रूबी का दिल दुखा जाती थी। अरे भाभी, ये तो सूट नया लगता है, पिछली बार तो आई थी तो ये नहीं था आपके पास, और ऐसा मैंने अपनी काम वाली को दे दिया था शायद। अरे भाभी, ये चादर कितनी पुरानी हो गई है, इसे फेंक क्यों नहीं देती हो, कुछ ढंग का नया ले लो। रूबी से कुछ कहते नहीं बनता। ऐसा पहली बार नहीं था कि उसकी ननद ने कुछ टिक्का टिप्पणी की हो। जब भी वो रूबी के घर आती थी, भाभी ये कब लिया वो कब लिया, कितने में लिया, और सेम उनके घर भी मिल जाता था। और कुछ नहीं तो क्यों ये सब फालतू में कूड़ा जमा करके रखा है, फेंको इसको। रूबी मन मसूर करके रह जाती। माना वो अपनी ननद की बराबरी की नहीं थी, पर जितना है उतना में वो खुश रहती थी। रमेश स्वभाव से बहुत सीधा था, जबकि उसकी बहन उसके विपरीत स्वभाव की थी। उतना होने के बावजूद भी कभी भी मुंह खोलकर अपने भाई से कुछ न कुछ मांगती रहती। रमेश और रूबी लिहाज की वजह से और बड़ी बहन होने के नाते कुछ कह नहीं पाते थे, लेकिन बड़े शहर में महंगाई की वजह से उन्हें कई बार बहुत सी चीज़ों में कटौती करनी पड़ती थी, इसीलिए वो अपना हाथ खींच खींच कर चलते।
अभी फिलहाल कुछ दिनों से रूबी की सासू माँ आई हुई है। उनकी बेटी दिव्यांका की ननद की शादी थी। अचानक बातों बातों में उसकी सासू माँ का यूं बराबरी करने वाली बात रूबी को थोड़ी अखर सी गई। वो सोच में पड़ गई, उन्होंने ऐसा क्यों कहा। अरे बहू, ये कप तो महंगा लगता है, शहर में पैसे बचाना सीखो। मम्मी जी वो दीदी, अरे उसको क्या कमी है, लेकिन जिसकी जितनी चादर उतना ही फैलाना चाहिए। रूबी कहने वाली थी। उसकी ननद उसके यहाँ जब भी आती पहले ही कह दिया करती थी, कोई बढ़िया सा टी सेट खरीद लेना, नंदोई को कोई सस्ता कप में चाय मत दे देना। तभी फोन आया, मम्मी भाभी से कहना कल कुछ अच्छा सा पहन कर रहे और आप भी अच्छे से तैयार रहना। पर बेटा बात क्या है बताएगी भी। मम्मी कल मैं, मेरी सास, ननद और ये हम सब शादी की शॉपिंग के लिए मार्केट जा रहे हैं, जो वहीं पास में है। हो सकता है कल हम आए तो आप बढ़िया सा नाश्ता खाने का इंतजाम कर लेना और कुछ अच्छा जैसे पनीर पुलाव ये सब भाभी से कहकर बनवा देना। भाभी को कहना कोई अच्छा सा बर्तन सेट और घर को ठीक ठाक करके रखे। और सुनो माँ, मेरी सास और ननद पहली बार आ रही है तो बढ़िया सूट और साड़ी देकर विदाई देना, नहीं तो मेरी नाक कट जाएगी। चलो रखती हूँ। बहू दिव्यांका कह रही थी कल हो सकता है वो और उसके ससुराल वाले आए, उसने खाना और बढ़िया तैयारी करके रखने के लिए कहा है। रूबी के माथे पर चिंता की लकीरें उभर आई। जी मम्मी जी। सुनिए, घर थोड़ा जल्दी आ जाइएगा। रूबी ने फोन करके रमेश को कहा। क्या हुआ रूबी, क्या बात है? कल दीदी आ रही हैं, अभी तो महीना शुरू ही हुआ है। दीदी और उनके ससुराल वाले की आवाभगत में बहुत पैसे लग जाएंगे। फिर महीने के बाकी दिन मैं रसोई का बजट कैसे संभालूंगी, मुझे समझ नहीं आ रहा। और भी तो खर्चे हैं, शादी विवाह भी तो है, वहाँ भी तो खर्चे सब हो जाएंगे, तुम चिंता मत करो। मध्यवर्गीय परिवार की एक खासियत होती है, उनके पास हुनर और जुगाड़ दोनों ही होते हैं। सुनिए, मेरे पास नई चादर और टेबल कवर है। याद है जब मोनू नहीं हुआ था तब मैं फैब्रिक पेंट लेकर बनाया करती थी। आज मैं साफ सफाई कर देती हूँ, पर बर्तन सेट मैं हर साल दिवाली में कुछ न कुछ छोटा मोटा बर्तन लेकर रख देती थी। रूबी की सास सब देख रही थी कि कितनी मेहनत और शिद्दत के साथ सब तैयारी बहू बेटे कर रहे हैं। शायद अब उनको सब कुछ समझ में आ रहा था। बहू तू परेशान मत हो, हम दोनों सब संभालेंगे और कोई जरूरत नहीं है सब कुछ बाहर से महंगा मंगाने की। कम में भी बहुत सारी चीजें बहुत अच्छी बन जाती है।
जिसकी जितनी चादर उतने पैर। रूबी और उसकी सास ने मिलकर जो घर में था उसी से ही बहुत अच्छी तैयारी कर लेते हैं। मम्मी जी, अगर आप बुरा ना माने तो आप जो मेरे लिए सूट लाई है वो मैं दिव्यांका दीदी की ननद को दे दूँ तो? मैं सब समझती हूँ बेटा, मुझे गर्व है तुझ पर जो मुझे इतनी समझदार बहू मिली है। और तू दिव्यांका की सास की चिंता मत कर, वो बहुत ही सुलझी हुई महिला है, तभी तो हमारे घर का सादा रहन सहन देखकर दिव्यांका को पसंद किया था। वाह समधन जी, ये मटरी तो बहुत स्वादिष्ट बनाया है आपने, बहू ने बनाया है जी। दिव्यांका ने उड़ती हुई एक नजर कमरे में डाली। चलो मेरी इज्जत रह गई। रूबी बेटा, ये टेबल कवर तो बड़ा सुंदर है, कहाँ से लिया? मेरी बहू ने बनाया अपने हाथों से। दिव्यांका तुम भी सीख लेना बेटा, दिव्यांका की सास ने कहा। दिव्यांका अंदर कमरे में, क्या मम्मी, भाभी ने तो मेरी कोई इज्जत ही नहीं रखी, कुछ अच्छा सा बना देती। लौकी के कोफ्ते कौन खिलाता है, खुद के ऊपर तो इतना खर्च करती है और जब कोई आए तो, और वो सारी सूट भी कितना सस्ता सा था। बस कर दिव्यांका, बहू कितना खर्च करती है या नहीं तुझे बताने की जरूरत नहीं है। तू पैसे वालों के घर में चली गई है तो इसका मतलब ये नहीं है कि अपनी इज्जत बढ़ाने के लिए उनका घर बिगाड़ दे। और वो तेरी बराबरी नहीं करती, उन्हें तू अपने बराबर लाने की जबरदस्ती करती है। भले ही वो कहीं से भी पूरा करे, पर तेरे मान सम्मान और आदर देने में वो कोई कमी नहीं करती। और वो सारे सूट सस्ता नहीं, तेरी बुद्धि सस्ती है। और वैसे भी तू ही फोन करके कहती थी ना मुझसे, भाभी मेरी बराबरी करती है, जिसकी जितनी चादर हो उतना ही पैर फैलाना चाहिए। तो सुन, मेरे घर की इतनी ही चादर है और उसमें ही अपने घर का खर्चा भी चलाना है और अपनी इज्जत ढकनी है। दिव्यांका शर्मिंदा हो जाती है। मुझे माफ कर दो मम्मी, मैं भाभी को हमेशा खुद से कमतर आंकती रही और आपसे उनके बारे में झूठ। बुआ आपको बाहर फूफा जी बुला रहे हैं। दिव्यांका देखो हमारे सलहज ने कितना बढ़िया सा मीठा बनाया है, अच्छा लाइए तो जरा मैं भी चखूं। वाह भाभी बहुत स्वादिष्ट है, मम्मी जी ने सिखाया दीदी। वाह मम्मी आप कब सीखी? तेरी चाची है ना, उसकी बहू ने बताया। मम्मी जी कुछ पेड़े लाई थी जो मोनू को बहुत पसंद है, तो पेड़े को दूध में खौलाकर उसमें थोड़ा इलायची किशमिश डाल दिए, वो रबड़ी बन गया। वाह समधन दी बहुत अच्छा बना है, आपकी बहू बहुत सुगढ़ है। हाँ मम्मी जी, मेरी भाभी है ही लाखों में एक, मैं भी घर जाकर बनाऊंगी। भाभी थोड़ा पेड़े मुझे भी बांध देना, अब मैं भी घर में रखी चीजों का इस्तेमाल करके नई रेसिपी बनाऊंगी। तभी दिव्यांका के पति ने कहा, ये सही है दिव्यांका, बेटियां मायके आए और कुछ बांध कर ना ले जाए, ऐसा हो सकता है भला? हाँ हाँ क्यों नहीं जी, भैया और भाभी पर मेरा हक है। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों, हरि बोल।